हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हो SanjirQa और मैं हूं मोहम्मद Sanjir आलम। उम्मीद करता हूं आप लोग खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में जानेंगे Qatar की कुछ लेटेस्ट अपडेट आपके साथ शेयर करने वाला हूं। अगर आप Qatar के सनैया एरिया में रहते हैं तो आपके लिए वीडियो खास होने वाला है। और साथ साथ जानेंगे इंडिया से नॉर्मल फ्लाइट जो चालू होने का डेट था तीस सितंबर का, इस तीस सितंबर से नॉर्मल फ्लाइट चालू होगा या नहीं होगा इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर ले। उससे पहले बता दें, अगर आप Qatar की हर छोटी बड़ी अपडेट पाना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। चलिए सबसे पहले आपको बता दें, Qatar में रहने वाले लोगों में से दो सौ सैंतीस लोगों ने एहतियाती तदाबीर को फॉलो नहीं किया है, जिसमें दो सौ तेईस लोगों ने मास्क नहीं लगाया था, दो लोगों के पास EHTERAZ का मोबाइल एप्लीकेशन नहीं था, बारह लोगों ने सोशल डिस्टेंस को फॉलो नहीं किया। अगर आप Qatar में रहते हैं तो आपको जो कोरोना से बचने का एहतियाती तदाबीर है उस सब को फॉलो करना ज़रूरी है, जिसमें मास्क लगाना, सोशल डिस्टेंस मेंटेन करना, उसके बाद EHTERAZ का जो मोबाइल एप्लीकेशन है आपके मोबाइल में ये होना ज़रूरी है। अगर आप किसी भी वक्त घर से बाहर जाते हैं तो आपके मोबाइल में EHTERAZ का जो मोबाइल एप्लीकेशन है होना ज़रूरी है। अगर आपको किसी भी वजह से आपने गलती कर बैठे, आपको मुखालफा आ गया, कैसे चेक करना है उसके लिए आपको वीडियो चैनल पे मिल जाएगा, लास्ट में भी आपको वीडियो देखने को मिल जाएगा। चलिए आपको बता दें, अगर आप Qatar में रहते हैं तो आपके लिए अच्छी खबर है। जो लोग Qatar आना चाहते हैं उन लोगों के लिए भी अच्छी खबर है, क्योंकि Qatar में जो कोरोना का केस है सौ से भी नीचे हो चुका है। Qatar में अगर कोरोना के केस की बात कर ले आज के डेट में यानी उनतीस सितंबर की, केवल छिहत्तर नए केस रिकॉर्ड किया गया है। जो लोग सफ़र करके आए हैं उन लोगों में पच्चीस और जो लोग Qatar में रहते हैं उन लोगों में केवल इक्यावन नए केस रिकॉर्ड किया गया है। अगर एक्टिव केस की बात कर ले तो Qatar के अंदर बारह सौ बयासी एक्टिव केस अभी भी है। उसके बाद में एक लोग आईसीयू में गए, आईसीयू का भी जो तादाद है केवल अभी यहाँ पर पंद्रह ही है। अगर रिकवर की बात कर ले तो एक सौ छब्बीस लोग रिकवर हो चुके हैं पिछले चौबीस घंटे में। अगर वैक्सीनेशन की बात कर ले तो छः हज़ार तीन सौ पचास लोगों को दिया जा चुका है। टोटल बात कर ले तो यहाँ पर सैंतालीस लाख लोगों से ज़्यादा लोगों को वैक्सीन लगाया जा चुका है Qatar के अंदर। चलिए आप लोगों को बता दें, इंडिया से जो नॉर्मल फ्लाइट चालू होने का डेट तीस सितंबर था, इसको फिर से बढ़ा करके कर दिया गया है इकतीस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस। ये लगातार हर महीने डेट पे डेट दिया जाता है, आपको अब इकतीस अक्टूबर तक कर दिया गया। जैसे अक्टूबर करीब आएगा इकतीस, आपको ये तीस नवंबर हो जाएगा, उसके बाद फिर दिसंबर देखने को मिलेगा। यहाँ पर अच्छी खबर उन सभी लोगों के लिए है जो लोग इंडिया से Qatar, Qatar से इंडिया आना जाना चाहते हैं, उन लोगों पे ये फ़्लाइट नॉर्मल चालू होने नहीं चालू होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि इंडिया और Qatar के दरमियान में एयर बबल एग्रीमेंट किया गया है। इसके वजह से जो लोग भी इंडिया से Qatar, Qatar से इंडिया आना चाहते हैं उन लोगों पर कोई भी असर नहीं पड़ने वाला है। चलिए जान लेते हैं जो लोग भी सनैया में रहते हैं उन लोगों के लिए क्या अच्छी खबर है, क्या गुड न्यूज़ है।
तो यहाँ पर इंडियन एम्बेसी के द्वारा एक स्पेशल कैंप लगाया जा रहा है, सनैया के एरिया में, industrial area में लगाया जा रहा है। जो ये कैंप लगाया जा रहा है ये कैंप जुमा के दिन लगाया जाएगा। इसी जुमा को 1 अक्टूबर को लगाया जाएगा। अगर आप लोकेशन लेना चाहते हैं तो अभी आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं, इसमें बाकायदा लोकेशन भी दिया गया है, जगह का नाम भी बताया गया है। अगर आप भी इंडियन एम्बेसी जाना चाहते थे तो इस फ्राइडे को आपके एरिया में सनैया में लगाया जा रहा है कैंप, वहाँ पे जा कर के आप इंडियन एम्बेसी में जा कर के जो भी काम कराते हो वहाँ जा कर के आप करा सकते हैं। दोस्तों आज की थी यही वीडियो। इस वीडियो से कुछ जानकारी मिले तो वीडियो को लाइक कर दे। अगर पहली बार चैनल पर आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन दबाना बिल्कुल न भूले। हम मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, जब तक अपना खूब ख्याल रखें। Thank you for watching.